Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi Creations. आज के वीडियो में मैं आपको पितृ विसर्जनी अमावस्या पर आप कैसे पूजा करें, खाना कैसे निकालें, ये बताने वाली हूँ। पितृ विसर्जनी अमावस्या से पितृपक्ष का अंत होता है और नवरात्रि शुरू होती है। तो आज के दिन आपको जो है भगवान को भोजन अर्पित करना चाहिए। चार जगह भोजन निकाला जाता है, गाय के लिए, कुत्ते के लिए, देवता के लिए, चींटियों के लिए। तो ये आपको भोजन ज़रूर से निकालना चाहिए गाय माता के लिए और सभी के लिए। और घर पर पंडित जी को बुलाकर जिमाया भी जाता है, यानी उनको भी भोजन खिलाया जाता है। तो अगर आप पंडित जी को बुला रहे हो तो उन्हें भी ज़रूर से बुलाएं, वरना जो है खाना आप गाय को खिला सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने दिन की शुरुआत करनी चाहिए पितृ तर्पण करने से। तो तर्पण का लोटे में आपको एक लोटा जल लेना है पीने का, उसमें थोड़ा सा कच्चा दूध डालें और काले तिल डालें। इसके बाद आपको ये जो जल है ये दक्षिण दिशा की तरफ मुख कर कर अर्पित करना है। उसके बाद आपको जो है जो भी आपने खाना बनाया होगा, खीर ज़रूर से बनाई जाती है क्योंकि अमावस्या होती है और पितृपक्ष में वैसे भी पितरों को खीर का भोग लगाया जाता है। तो खीर, सब्जी, सात्विक भोजन आपको बनाना चाहिए बिना प्याज लहसुन के। साथ ही साथ कोए को भी भोजन कराने का विशेष महत्व होता है, तो आप जो भी खाना बनाएं कोए के लिए भी ज़रूर से निकालें। तो सबसे पहले यहाँ पर दो पूड़ी लेंगे, उस पर सब जो जो आपने बनाया होगा वो सब थोड़ा थोड़ा रखेंगे। ऐसे आपको पांच जगह पर लेना है और जो जो मैंने बताया जिन जिन को आपको जिन जिन के लिए निकालना है उन सभी को आपको ये भोजन देना है। अब अगर चींटियाँ नहीं मिल रही हैं तो फिर वो सारा खाना आप गाय को ही खिला दें, ताकि भोजन कभी भी पैर में और मतलब भोजन का अनादर ना हो, इसलिए आप उनके निमित्त निकाल कर लास्ट में सारा गाय को ही खिला सकते हैं। तो इस तरीके से सबसे पहले मंदिर में देवता जी के नाम की, भगवान के नाम की दो पूड़ी और उस पर सब कुछ रखकर निकाल कर रख देंगे और उसका भोग भगवान को अर्पित करेंगे। उसके बाद अग्यारी भी करी जाती है। तो सबसे पहले जैसा मैंने आपको बताया दक्षिण दिशा की तरफ मुख कर कर आपको तर्पण का जल जो है वो अर्पित कर देना है। घर के जो भी सबसे बड़े होंगे उन्हें ये पूजा करनी चाहिए। अब सोलह टुकड़े पूड़ी के लेने हैं, एक थाली खाना लेना है। तो सबसे पहले तो एक थाली खाना ले लेंगे, अपने पितरों की भी पूजा करें और आपके पितरों का जो भी घर में स्थान होगा उसकी भी पूजा करें। उसके बाद दक्षिण दिशा की तरफ मुख कर कर अग्यारी कर कर खाने की थाली को पाटे पर रखें, ज़मीन पर ना रखें और उसके बाद भोजन को जो है अपने पितरों के लिए निकालें। और आज के दिन सभी का सभी पितृ विदा होते हैं, इसलिए सभी का आपको ध्यान करना चाहिए, सभी का नाम लेना चाहिए। तो इसकी इस तरीके से जल से तीन बार थाली के ऊपर पानी फिराकर आपको ये भोजन अर्पित करना चाहिए। साथ ही साथ चार पूड़ी लेकर हर पूड़ी का चार टुकड़ा करके यानी टोटल सोलह टुकड़े करके उन पर थोड़ी सी खीर रखें और वो भी अर्पित करे जाते हैं। तो इस तरीके से जो है अग्यारी में आपको सब चीज़ों का भोग नहीं लगाना है, अग्यारी में सिर्फ खीर पूड़ी अर्पित करनी है।
घी अर्पित करना है और इस तरीके से जो है आपको पितरों के लिए भोजन निकालना है। तो आप सभी घर वाले मिलकर पूजा करें, पर जो घर के सबसे बड़े होंगे वो ये सब जो खाना है वो निकालेंगे। तो इस तरीके से खाना निकालें। फिर अगर पंडित जी आ रहे हैं, ब्राह्मण आ रहे हैं तो उन्हें भोजन कराएं, उन्हें वस्त्रों का दान कर सकते हैं। साथ ही साथ जिस भी चीज़ का दान आप करना चाहें अपने पितरों के लिए, अगर कोई विशेष चीज़ आपने बोली हो तो वो आप आज के दिन दान कर सकते हैं। शाम के समय में आपको आज के दिन दक्षिण दिशा की तरफ मुख कर कर दीपक ज़रूर से प्रज्वलित करना चाहिए और अपने पितरों का, पितरों से आशीर्वाद मांगना चाहिए कि वो आपके परिवार पर हमेशा अपना आशीर्वाद और खुशियाँ बनाए रखें। तो इस तरीके से आपको जो है वो पूजा करनी है। पितृ विसर्जनी अमावस्या के दिन गाय के लिए भोजन ज़रूर से निकालें। अगर आप पूरे पितृपक्ष में भी गाय को भोजन नहीं करा पाए हैं तो लास्ट वाले दिन तो कोशिश करके ज़रूर से कराएं। अब आपको एंड में क्या करना है, सारा खाना एक ही जगह पर मिक्स कर लीजिए ताकि आपको खिलाने में प्रॉब्लम ना हो और सारा खाना गाय को खिलाकर आ जाएं। इस तरीके से आपको पितृ विसर्जनी अमावस्या की पूजा करनी है। और जैसा मैंने बोला कि कोए के लिए, कुत्ते के लिए, चींटी के लिए, गाय के लिए और देवताओं के लिए, इन पांच लोगों के लिए भी पांच भी आपको पूड़ियाँ निकालनी है, पांच जगह पर दो दो पूड़ी। तो इस तरीके से आपको करनी है अपनी पितृ विसर्जनी अमावस्या की पूजा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर से करें। मेरे चैनल Sai Khushi Creations को ऐसे और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you very much for watching. Please like, share and subscribe. Thank you. Last में जो दीपक आप प्रज्वलित करेंगे शाम को, उसमें थोड़े से काले तिल भी ज़रूर डालें और दीपक सरसों तेल का या घी का प्रज्वलित करें और कोशिश करके थोड़े ऊपर यानी कि छत पर प्रज्वलित करें। Thank you very much for watching. Please like, share and subscribe. अगर और कोई जानकारी चाहिए हो तो कमेंट बॉक्स में आप अपना प्रश्न पूछ सकते हैं।